Bijnor जिले में 32 केंद्रों पर शनिवार को दो पालियों में पुलिस भर्ती की लिखित परीक्षा संपन्न हुई। परीक्षा को लेकर निगरानी के कड़े इंतजाम किए गए। परीक्षा के सफल आयोजन के लिए DM Ankit Kumar Agarwal, SP Neeraj Kumar Jadon, ASP city Sanjeev Vajpayee, ASP देहात राम अर्ज समेत सभी सीओ लगातार परीक्षा केंद्रों का भ्रमण करते रहे, जिन्होंने सुरक्षा और निगरानी के इंतजामों का जायजा लिया। पहले दिन दोनों ही पालियों में इकतीस हजार पाँच सौ सत्ताईस अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी, जबकि नौ सौ उनहत्तर अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे। रविवार को भी जिले के बत्तीस केंद्रों पर परीक्षा होगी। शनिवार को सुबह से ही परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थियों की भीड़ उमड़नी चालू हो गई थी। पहली पाली में 10 बजे परीक्षा हुई, जबकि दूसरी पाली में 3 से 5 बजे तक परीक्षा आयोजित की गई। पहली पाली में सोलह हजार दो सौ अड़तालीस को परीक्षा देनी थी, मगर चार सौ इक्यानवे अभ्यर्थी अनुपस्थित हो गए। ऐसे में पहली पाली में पंद्रह हजार सात सौ सत्तावन ने परीक्षा दी, जबकि दूसरी पाली में पंद्रह हजार सात सौ सत्तर अभ्यर्थी शामिल हुए। दूसरी पाली में चार सौ अठहत्तर ने परीक्षा छोड़ दी। नहटौर में दो केंद्रों पर परीक्षा हुई। एसपी नीरज जादौन ने दोनों केंद्रों पर पहुंचकर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। नहटौर में S N S M inter college व H M I inter college को परीक्षा केंद्र बनाया गया है। परीक्षा निर्धारित समय व कड़े सुरक्षा प्रबंधों के बीच संपन्न हुई। एसपी नीरज कुमार जादौन, एसपी पूर्वी धर्म सिंह मार्चाल व सीओ धामपुर सर्वम सिंह ने दोनों केंद्रों का दौरा किया। केंद्र पर सीसीटीवी कैमरों व परीक्षा ड्यूटी सहित अन्य व्यवस्थाओं का निरीक्षण किया। परीक्षा केंद्र के आसपास की दुकानें बंद रही। नगीना में ही हिंदू इंटर कॉलेज के प्रधानाचार्य यशवीर सिंह ने बताया कि उनके परीक्षा केंद्र पर प्रथम पाली में तीन सौ चौरासी में से तीन सौ चौहत्तर, दूसरी पाली में तीन सौ चौरासी में से तीन सौ तिहत्तर परीक्षार्थियों ने परीक्षा दी। एमएम इंटर कॉलेज के प्रधानाचार्य शाहिद अली गौहर ने बताया कि उनके यहां प्रथम पाली में 480 में से चार सौ अट्ठावन, दूसरी पाली में 480 में से चार सौ सड़सठ ने परीक्षा दी। एलआरएस महिला महाविद्यालय के प्रबंधक राकेश अग्रवाल ने बताया कि उनके केंद्र पर प्रथम पाली में 480 में से चार सौ चौहत्तर व दूसरी पाली में 480 में से चार सौ अड़सठ ने परीक्षा दी। एसपी नीरज कुमार जादौन ने तीनों परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण किया। पुलिस क्षेत्राधिकारी देश दीपक सिंह व थाना प्रभारी निरीक्षक सुनील कुमार ने परीक्षा केंद्रों का मौजूद रहकर नजर बनाए रखी। शनिवार की दोपहर प्रथम पाली के समय एक युवक की बारात चढ़ रही थी। जब उसकी बारात एमएम इंटर कॉलेज परीक्षा केंद्र के करीब पहुंची तो दूल्हा घोड़ी से उतरकर परीक्षा केंद्र के सामने पैदल ही जाता दिखाई दिया। दूल्हे को अन्य बारातियों के साथ पैदल जाता देख यह मामला लोगों के बीच चर्चा का विषय बना रहा। बिजनौर एक्सप्रेस के साथ विकास आर्य की रिपोर्ट।
से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें।